फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज के रीडिंग में हम चेक करेंगे आपके पर्सन आपके बारे में क्या soch rahe hain जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, बिकॉज ये रीडिंग टाइमलेस है, लेकिन जनरल है, कलेक्टिव है, तो ज़रूरी नहीं है सबसे पूरी रेजोनेट करे, जितनी करे उतनी रखें, बची हुई को जाने दें। सो चेक करते हैं आपके पर्सन आपके बारे में क्या soch rahe hain। एस ऑफ सोर्ड्स, अगर आपको उनको लेकर क्लैरिटी नहीं है, आपके मन में उनको लेकर बहुत ज़्यादा सवाल हैं, आपके मन में बहुत ज़्यादा क्वेरीज हैं कि उनकी लाइफ में क्या चल रहा है एंड वो किस लिए चुप हैं या किस लिए बात नहीं कर रहे या फिर किस लिए एक्शन नहीं ले रहे, एंड बहुत टाइम से उन्होंने आपको क्लैरिटी नहीं दी है, आपके क्वेश्चंस के रिप्लाई नहीं दिए हैं, तो उन्हें लगता है कि अब उन्हें आपको क्लैरिटी दे देनी चाहिए। ऐसा ना हो कि वो क्लैरिटी ना दें और आप you know किसी और को चूज़ कर लें या फिर उनको लेट गो करके अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाएं। वो ये भी soch rahe hain कि आप उनसे बहुत प्यार करते हैं, चाहे आप बॉयज़ हैं, गर्ल्स हैं, मेल हैं, फीमेल हैं, कोई भी हैं आप। वो ये भी soch rahe hain कि आप उनसे बहुत प्यार करते हैं और आपके जैसा चाहने वाला उन्हें दोबारा नहीं मिल सकता। तो इस टाइम उनका मानना ये है कि उन्हें आपसे प्यार से बात करनी चाहिए और आपको हर एक चीज़ की क्लैरिटी देनी चाहिए जो आप डिज़र्व करते हो और जिसका आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हो। आपके पर्सन soch rahe hain कि अब उन्हें इस रिश्ते की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी चाहिए, इस रिश्ते में बैलेंस लेकर आना चाहिए और इस रिश्ते में वो अप्रोप्रिएट एक्शन लेना चाहिए जो आप डिज़र्व करते हो। आप में से कई लोग सोलमेट्स एंड कुछ लोग twin flames हो सकते हैं। आपके पर्सन डेफिनेटली जिस चीज़ का आपको बहुत टाइम से वेट है, जिस मैसेज का, कॉल का, क्लैरिटी का, वो एक्शन लेने के लिए रेडी हो चुके हैं एंड अब वो इस रिश्ते में वो एक्शन लेकर आपकी सारी दुविधाओं को दूर करना चाहते हैं और इस रिश्ते की एक प्यार भरी नई शुरुआत करना चाहते हैं। तो ये थी फ्रेंड्स आपकी रीडिंग और इस बारे में वो soch rahe hain। Thank you so much for watching. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group.